हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sonis' Tutorial Classes पर। आज हम लोग द हिंदू 5 मार्च 2021 के editorial का एनालिसिस करेंगे, English grammar, स्ट्रक्चर और new English words के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम लोग सेंटेंसेस में यूज़ किए गए grammar के रूल्स और structures को एनालाइज करेंगे, नए English words सीखेंगे उनके hindi meanings और synonyms के साथ। हमारे कोर्सेज जो इन क्लास और ऑनलाइन दोनों तरह से अवेलेबल है हमारे ऐप माई एग्जाम स्टडी पर, और हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स सोशल मीडिया के और नंबर। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को बीच में मत छोड़िएगा, पूरा अंत तक देखिएगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें सिखाने जा रहे हैं। देखिए, ये जो अभी हाल ही में टेलीकम्युनिकेशन स्पेक्ट्रम की नीलामी की गई है, उसी पे बेस्ड ये आर्टिकल द हिंदू editorial का है। ओपिनियन आर्टिकल है, इसमें एडिटर, एडिटर ने अपना ओपिनियन बताया है। देखिए, सरकार को अभी पैसों की ज़रूरत है और सरकार इसके लिए लगातार चीज़ों से पैसे निकालने की कोशिश कर रही है, रेवेन्यू जनरेट करने की कोशिश कर रही है। और इस ऑक्शन में सरकार ने अनएक्सपेक्टेड तरीके से हाई प्राइसिंग कर दिया था, ठीक है, और ये हाई प्राइसिंग ने बहुत असर डाला, लेकिन फिर भी सरकार की उम्मीदें धराशायी हो गई, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं कि इसमें सरकार की क्या उम्मीदें थीं, कौन-कौन से और कौन-कौन से प्लेयर्स ने कैसे भाग लिया, सब कुछ सारी चीज़ें, ठीक है। देखिए, कहा जा रहा है, गौर से समझिएगा, India's latest auction of telecommunication spectrum, India का जो latest auction of telecommunication spectrum है, मतलब इंडिया के टेलीकम्युनिकेशन स्पेक्ट्रम का जो लेटेस्ट ऑक्शन है, एक क्वालिफाइड सक्सेस है। यदि कोई चीज क्वालिफाइड सक्सेस है तो वो पार्टली सक्सेसफुल है। पार्टली सक्सेसफुल होने का मतलब कि अंशतः सक्सेसफुल है, पूर्णतः सक्सेसफुल नहीं है। किसके हिसाब से ये बात? फ्रॉम द सेंटर्स पर्सपेक्टिव, केंद्र सरकार के नजरिए से। केंद्र सरकार कह रही है कि जो हम लोगों ने, अ, टेलीकम्युनिकेशन स्पेक्ट्रम का नीलामी करवाया है इंडिया के अंदर अभी हाल फिलहाल में, वो पूर्णतः सक्सेसफुल नहीं हो पाया, मतलब उससे जितने पैसे आने चाहिए थे वो नहीं आए, सरकार ऐसा बोल रही है, ठीक है। और ऐसा इसलिए बोल रही है सरकार क्योंकि because the winning bids cumulatively, cumulatively, cumulate, cumulate, cumulate का मतलब इकट्ठा करना और क्यूमुलेटिव का मतलब इकट्ठा रूप से, exceeded the government's own low expectations for receipts from the sale of airwaves. ये जो एयरवेव्स था, जो स्पेक्ट्रम है, उसके सेल से जो रिसीट प्राप्त हुआ, जो प्राप्त हुआ है, पैसा प्राप्त हुआ है, ठीक है, वो गवर्नमेंट के लो, अपने लो एक्सपेक्टेशन से ज्यादा है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। A total of 855.6 megahertz was successfully bid for, मतलब इतना मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम की बोली लगाई गई। बिड का मतलब होता है बोली लगाना, बिड का V one, V two, V three सब यही है, बिड बिड बिड, बोली लगाई गई। कितना में से 2308.8 मेगाहर्ट्ज अवेलेबल करवाया गया था नीलामी के लिए, उसमें से मात्र इतना मेगाहर्ट्ज का बोली लगाया गया, क्योंकि three largest telecom service providers sought to optimize, sought to do something. Sought जो है सीक का V2 है, सीक के बाद हम लोग जनरली टू प्लस वी वन लाते हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं ही सॉट टू लर्न इंग्लिश, मतलब वह अंग्रेजी सीखना चाहता था या उसने अंग्रेजी सीखने का कोशिश किया, ये दोनों बात सही होगा। सीख का मतलब वांट भी होता है और सीख का मतलब ट्राई या अटेम्प्ट भी होता है। तो उसने अंग्रेजी सीखने का कोशिश किया या चाहता था, एक ही बात है। तो जो तीन सबसे बड़े टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स थे उन लोगों ने कोशिश किया ऑप्टिमाइज करने का। किस चीज को ऑप्टिमाइज करने का? अपने परचेज को, अपनी खरीदारी को। खरीदारी किस चीज का किया था? रेडियो स्पेक्ट्रम का खरीदारी किया था, ठीक है। उसको वो लोग ऑप्टिमाइज करना चाहते थे, मतलब क्या कि उसको लोग बेस्ट तरीके से यूज करना चाहते थे। किस तरह, कैसे कर पाते यूज? तो बाई प्लस वी फोर आपको यहां दिख रहा है। तो कभी भी बाई प्लस वी फोर रहे, याद रखिएगा, बाई प्लस वी फोर है तो ये साधन या जरिया के रूप में यूज होता है कोई काम करने का, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम बोलते हैं he saved money, he saved money, उसने पैसे बचाए। जरिया क्या रखा उसने? बाय स्टार्विंग, भूखे रह रह के पैसे बचाए। तो भूखे रहना जरिया बना उसका, और उसके उसने क्या बचा लिए? पैसे बचा लिए। इस जरिए से, इस माध्यम से उसने पैसे बचाए। एक और एग्जाम्पल देखिए इसमें, he put on weight, he put on weight, उसने अपना वजन बढ़ा लिया। कैसे? बाय ईटिंग चॉकलेट, चॉकलेट खा खा कर, ठीक है। तो चॉकलेट खाना एक साधन बना, एक जरिया बना, किस चीज के लिए? वजन बढ़ाने के लिए। वजन बढ़ाने का साधन या जरिया क्या बना? ईटिंग चॉकलेट। तो उसी तरह से ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, कौन कंपनियां? जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। कौन कौन है बड़ी कंपनियां सोचिए तो। तो भैया एक तो हमको लगता है कि जियो है, दूसरा है एयरटेल, और तीसरा जरूर होगा रिलायंस वाला, है ना। तो ये तीनों जो three largest telecom service providers हैं, ये चाहते थे ऑप्टिमाइज करना अपने रेडियो स्पेक्ट्रम के खरीदारी को। किस जरिए से? ये कोशिश करने के जरिए से कि वे एक्वायर करें, ले लें, प्राप्त कर लें, सिर्फ उतना ही, ओनली व्हाट मतलब सिर्फ उतना ही जितना कि वे डीम्ड मानते थे, समझते थे इसेंशियल एयरवेव्स। मतलब जो स्पेक्ट्रम बेचा जा रहा था, स्पेक्ट्रम को ही एयरवेव्स भी कहा गया है यहाँ पर, तो जितना इसेंशियल एयरवेव्स था, ठीक है, एयरवेव्स के जरिए ही ना हम लोगों के मोबाइल तक सिग्नल आता है, तो उस एयरवेव्स को वो खरीदना चाहते थे, ठीक है। तो कितना खरीदना चाहते थे? सिर्फ उतना ही खरीदना चाहते थे जितना उनको लगता था कि इसेंशियल है उनके रेडियो स्पेक्ट्रम को ऑप्टिमाइज करने के लिए। कौन सा रेडियो स्पेक्ट्रम? जो रेडियो स्पेक्ट्रम उन्होंने खरीदा था पहले से, उसको ऑप्टिमाइज करने के लिए, उसको बेस्ट बनाने के लिए जितना रिक्वायर्ड इसेंशियल वेव्स था उतना ही वो खरीदने का कोशिश कर रहे थे, ताकि वो इसको, है ना, आइदर एज रिन्यूअल, अब उतना को कैसे एक्वायर करना चाह रहे थे? जो इसेंशियल एयरवेव्स था, गौर से समझिएगा फिर से, ठीक है, इस इसेंशियल एयरवेव्स को वो कैसे एक्वायर करना चाह रहे थे? तो या तो उसको रिन्यू करा लेना चाह रहे थे, या फिर स्ट्रेंथनिंग, अपने नेटवर्क को स्ट्रेंथन करने के लिए, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। जबकि एंटायरली अवॉइडिंग, पूरी तरह से अवॉइड कर रहे थे कॉस्टलियर बैंडविड्थ ऑफरिंग्स को। सरकार जो है महंगे ऑफरिंग्स भी दे, महंगा महंगा भी ऑफर निकाली थी सरकार बैंडविड्थ का कि इतना बड़ा बैंडविड्थ ले लीजिए, इसमें ज्यादा नेटवर्क रहेगा और आप अपने प्रोवाइड, अपने यूजर्स को ज्यादा स्ट्रांग नेटवर्क दे पाइएगा, लेकिन वो सब कॉस्टलियर थे, महंगे थे, इसलिए तीनों के तीनों जो लार्जेस्ट टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर थे वो एंटायरली अवॉइड कर रहे थे इसको, और जितना इसेंशियल एयरवेव्स था सिर्फ उसको एक्वायर करना चाह रहे थे, ताकि वो जो परचेज किया गया है उनके द्वारा रेडियो स्पेक्ट्रम उसको ऑप्टिमाइज कर ले इस एयरवेव्स या सिग्नल के जरिए। आगे बढ़े, द न्यूएस्ट एंट्रेंट, नया नया जो खिलाड़ी आया है टू द इंडस्ट्री, किस इंडस्ट्री में? टेलीकॉम इंडस्ट्री में। कौन है वो खिलाड़ी? रिलायंस जियो है। वाज ऑल्सो, देखिए यहाँ पर गौर से आप देखिएगा, यहाँ पर बहुत अच्छा खेल है एक, आप देख रहे हैं ना कि the newest entrant to the industry के बाद कॉमा लगाया गया और फिर रिलायंस जियो लिखा गया और फिर कॉमा लगाया गया। तो ये जो पूरा आप देख रहे हैं इसको क्लियर करने के लिए ये लिखा गया ताकि पता चल जाए कि इस इंडस्ट्री में जो न्यूएस्ट एंट्रेंट है, जो न्यू कमर है, वो कौन है भैया? रिलायंस जियो है। इसको नाउन इन अपोजिशन कहते हैं, नाउन इन अपोजिशन कहा जाता है, ठीक है। नाउन इन अपोजिशन लिखा इसलिए जाता है कि पहले कही गई बात को और ज्यादा क्लियर तरीके से लोग समझ जाए। तो पहले क्या कहा गया कि टेलीकॉम इंडस्ट्री का जो न्यू कमर है वो ऑल्सो मोस्ट एक्विजिटिव, वो भी बहुत एक्विजिटिव था, ढेर सारा स्पेक्ट्रम लेना चाह रहा था, ठीक है।
और कौन था वो? रिलायंस जियो था। क्योंकि, क्यों ऐसा करना चाह रहा था? एज मतलब क्योंकि the Reliance Industries unit accounted for close to 60% of the spectrum bought at इतना मेगाहर्ट्ज, 488.35 मेगाहर्ट्ज। क्योंकि उसने रिलायंस जो इंडस्ट्रीज ने लगभग क्लोज टू 60% मतलब लगभग 60% स्पेक्ट्रम का खरीद लिया था। कितना मेगाहर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी पर? 488.35 मेगाहर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी पर। और इसके लिए पैसा कितना दिया था? 3/4 दिया था। कितना का 3/4? इतना का। ये पैसा कहां से आया था? ये crore that the department of telecommunication garnered, ये पैसा टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट ने ऑब्टेन किया था, इकट्ठा किया था, प्राप्त किया था सेल से। किस सेल से? स्पेक्ट्रम के सेल से। आगे बढ़ते हैं। जियो का 57,123 करोड़ अकेले, बाय इटसेल्फ मतलब alone. I was sitting by myself, मैं अकेले बैठा हुआ था। I was sitting by myself, ठीक है, मैं अकेले बैठा हुआ था। बाय माई सेल्फ का मतलब अलोन, मैं अकेले बैठा हुआ था, ठीक है। तो उसी तरह बाई के साथ सेल्फ कहीं भी लग जाए तो अकेले एलोन का सेंस देगा। तो जियो के अकेले 57,123 करोड़ ने सरपास कर दिया, पीछे छोड़ दिया। किसको? गवर्नमेंट के एस्टिमेट को। और गवर्नमेंट का एस्टिमेट कितना का था? एस्टिमेट था 45 से 50 हजार करोड़ का। किस चीज के लिए? टेकिंग्स, कमाई के लिए। कमाई किस चीज से? फ्रॉम द ऑक्शन, ऑक्शन से कमाई। Where the reserve price for the entire spectrum on offer across 7 bands amounted to about 3.92 lakh crore. ठीक है, जो पूरा 7 बैंड का जो पूरा एंटायर स्पेक्ट्रम था, स्पेक्ट्रम 7 बैंड का होता है, इसके बारे में और टेक्निकल आपके फिजिक्स के टीचर पढ़ा बता सकते हैं आपको, ठीक है ना। तो उसका जो रिजर्व प्राइस रखा गया था, रिजर्व प्राइस का मतलब कि जित रिजर्व प्राइस दो तरफ से होता है भैया, एक बेचने वाला कहता है कि हम इतना से कम में नहीं बेचेंगे, ठीक है, इससे नीचे नहीं जाएंगे कभी भी, और खरीदने वाला कहता है कि हम इससे ऊपर कभी नहीं जाएंगे। दोनों का रिजर्व प्राइस मैच कर गया तो सामान का खरीद बिक्री हो जाता है, ठीक है। तो रिजर्व प्राइस कहां तक बढ़ के पहुंच गया? 3.92 लाख करोड़, मतलब इतना पर बेचा गया और इतना पैसा आया, तो इससे कहानी पूरा खुल जाता है। जो सरकार ने शुरू में कहा कि नहीं भाई पार्टली सक्सेसफुल है, सरकार कह रही है क्या? अभी पहला स्लाइड में हमने बताया था ना कि सरकार के पर्सपेक्टिव के अनुसार ये जो थी था, क्या बोलते हैं, ऑक्शन था, ये पार्टली सक्सेसफुल था। तो ये जब इतना इतना पैसा आया है तो कहानी तो अपने आप खुल गई, टेल इट्स ओन टेल, ये जो है अपने आप कहानी को बयां कर देता है कि पार्टली सक्सेसफुल था कि फुल्ली सक्सेसफुल था।
Clearly cognizant of the prevailing overall economic circumstances amid the COVID-19 pandemic, as well as the high level of indebtedness in the industry. ये अभी जो टेलीकॉम इंडस्ट्री है बहुत ज़्यादा लेनदारी में पड़ा हुआ है और अभी जो प्रिवेलिंग इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेज है, जो अभी प्रचलित है, जो अभी चल रहा है इकोनॉमिक परिस्थितियां कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान, इन सब के कारण government appears to have tempered its expectations. Government ने अपने एक्सपेक्टेशन को टेम्पर कर दिया है, सॉफ्टन कर दिया है, नीचे ला दिया है, ठीक है, to a more realistic level, एक व्यवहारिक लेवल पर कि इतना पर हो जाएगा। देखिए appear to have plus V three, appear to have plus V three, ठीक है, ये स्ट्रक्चर कल भी हम लोग चर्चा किए थे, आज भी आ गया। जैसे एक एग्जाम्पल हम बोलते हैं, ठीक है, ही अपीयर्स मतलब उसके बारे में ये बात महसूस हो रही है, to have told a lie कि उसने झूठ बोला था। To have plus V three हमेशा प्रीवियस एक्शन को बताएगा, याद रखिएगा। To have plus V three, ये देखिए to have plus V three इस एक्शन से पहले का एक्शन, अभी लग रहा है उसके बारे में कि वह पहले झूठ बोल चुका है, लग रहा है अभी, अब बोल चुका है उसके पहले। तो गवर्नमेंट के बारे में ऐसा लग रहा है कि उसने अपने एक्सपेक्टेशंस को सॉफ्टन कर दिया है, टेम्पर कर दिया है, अपने एक्सपेक्टेशंस को नीचे ला दिया है। कहां तक नीचे लाया है, कहां तक नीचे लाया है? To a more realistic level, मतलब एक बहुत व्यवहारिक लेवल तक लाके छोड़ा है कि हाँ यहां तक में शायद काम हो जाए, सेल हो जाए, ऑक्शन में पैसा आ जाए। फिर भी the centre can hardly be sanguine, फिर भी सेंटर बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक नहीं हो सकता है, ठीक है। क्यों नहीं हो सकता? किस चीज के बारे में? आउटकम के बारे में, रिजल्ट के बारे में, कि जो उसने प्राइसिंग रखा है उसका परिणाम क्या होगा। सरकार अपने हिसाब से बहुत रियलिस्टिक लेवल पे आ चुकी है, अपने एक्सपेक्टेशंस को ला चुकी है, फिर भी सरकार बहुत ऑप्टिमिस्टिक नहीं हो सकती है जहां सिर्फ 37% एयरवेव्स जितने अवेलेबल कराए गए थे उसके टेकर्स मिले। मतलब जितना भी एयरवेव्स या स्पेक्ट्रम अवेलेबल करवाया गया था नीलामी के लिए, उसका मात्र 37% के खरीदार मिला, बाकी 63% का खरीदारे नहीं मिला। तो सरकार तो बोल रही है कि हम जो है बहुत रियलिस्टिक लेवल पे अपना एक्सपेक्टेशन लेके चले गए हैं, बहुत प्राइसिंग कम कर दिए हैं, लेकिन फिर भी जब आप प्राइसिंग कम कर दिए हैं, हालात को आप देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं भगवान जाने, लेकिन आपने कहा कि आप प्राइसिंग कम कर दिए हैं और रियलिस्टिक लेवल पे चल गए हैं, तो आपका 37% का ही खरीदार मिला। अगर 37% ही मिला तो आप ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक मत होइए अपने प्लान को लेकर के कि आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आने वाला है।
In a repeat of the 2016 auction outcome, 2016 का जो ऑक्शन हुआ था उसके रिपीट के रूप में the significantly more efficient 700 megahertz was yet again shunned. जो 700 मेगाहर्ट्ज जो था उसका स्पेक्ट्रम था ज्यादा एफिशिएंट था, बेहतर नेटवर्क प्रोवाइड कराने में यूजर्स को। अब जाहिर सी बात है यूजर्स को बेहतर नेटवर्क प्रोवाइड होगा, नहीं बे-, बेहतर नेटवर्क मिलेगा तो वो ज़्यादा, अ, लोगों के पास सिम पहुंचेगा, ज़्यादा मोबाइल की बिक्री होगी, ज़्यादा लोग, अ, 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 जो सर्विस प्रोवाइडर है वो ज़्यादा सिम बेच पाएंगे। तो वो मोर एफिशिएंट था 700 मेगाहर्ट्ज, उसको फिर से छोड़ दिया गया सरकार के द्वारा, बाय ऑल बिडर्स, हर बिडर्स के द्वारा, given its prohibitive reserve price. सरकार ने जो कह दिया ना रिजर्व प्राइस का मतलब कि हम इतना से नीचे जाके बेचवे नहीं करेंगे, तो रिजर्व प्राइस प्रोहिबिटिव हो गया। प्रोहिबिटिव इसलिए हो गया क्योंकि हर कोई उसको प्रोहिबिट करने लगा, निषेध करने लगा कि भाई सेवन सेवन हंड्रेड मेगाहर्ट्ज का प्राइस सरकार ने इतना रख दिया है और सरकार उल्टा बोल रही है कि हम रियलिस्टिक हैं, ठीक है। तो रिजर्व प्राइस पे जाकर के कोई भी कंपनी लेना नहीं चाह रही थी। जितने भी बीडर्स आए थे, जितने भी बोली लगाने वाली कंपनियां आई थी स्पेक्ट्रम के लिए, उन्होंने 2016 वाला जो सो-, सेवन मेगाहर्ट्ज का स्पेक्ट्रम था उसको छोड़ दिया, जबकि वो ज्यादा इफिशियंट था प्राइसिंग के कारण। और सरकार उल्टा रोना रो रही कि हम तो प्राइसिंग बहुत कम रखे हुए हैं। It is a little hard to fathom the government's approach, बहुत मुश्किल है, थोड़ा सा मुश्किल है। It is a little hard, थोड़ा मुश्किल है, टू फैदम समझना, क्या समझना, गवर्नमेंट के अप्रोच को। अप्रोच किस चीज के प्रति, अप्रोच टू प्राइसिंग, प्राइसिंग के प्रति। प्राइसिंग किस चीज का, pricing this nationally valuable resource. ये जो स्पेक्ट्रम है राष्ट्र के लिए बहुत वैल्यूएबल रिसोर्स है, उसका प्राइसिंग सरकार जैसे कर रही है, कैसे मतलब कैसे रिसोर्स है वैल्यूएबल नेशनल नेशन के लिए, राष्ट्र, राष्ट्र के लिए, क्योंकि इसके प्राइसिंग पर डिपेंड करता है कि लोग कितना इंटरनेट से संबंधित काम अपने जीवन में उतारेंगे और यूज करेंगे। ठीक है, इंटरनेट से संबंधित काम यदि वो लोग करना शुरू कर देते हैं, गौर से समझिएगा मेरी बात, ज्यादा से ज्यादा लोग, तो जनरेशन, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, डिजिटाइजेशन का जो बात सरकार बोल रही है वो सक्सेसफुल हो जाएगा ज्यादा अच्छा तरीके से। लेकिन सरकार का जो अप्रोच है प्राइसिंग के प्रति, सरकार बोल रही है कि हम कम रखे हुए हैं, अब कोई खरीदिए नहीं पा रहा है ना। खास करके कंसीडर करें, जब हम क्या कंसीडर करें इसके मतलब सरकार के एवोर्ड इंटेंशन को, जो पब्लिकली सरकार ने इंटेंशन अपना जताया है कि वो देश भर में डिजिटाइजेशन करना चाहता है, किस चीज के एक्सेलरेट करना चाहता है डिजिटाइजेशन को इकोनॉमी में, including the broadening and deepening of the digital delivery of the multitude of public services to India's farthest reaches. Farthest reaches माने दूर दार, सबसे दूर दराज के स्थानों पर, रीचेस मतलब प्लेसेस।
ठीक है ना। तो जो है सरकार ये कह, सरकार ने पहले वादा किया था कि भाई हम इंडिया के दूर दराज के स्थानों पर भी पब्लिक सर्विसेज पहुंचाएंगे डिजिटल डिलीवरी के जरिए, और साथ ही साथ पूरे देश में डिजिटाइजेशन को एक्सेलरेट करेंगे, तीव्र कर देंगे। तो सरकार एक तरफ ये वादा करती है, लोगों से अपना अपना इरादा जाहिर करती है पब्लिकली, और दूसरे तरफ इतना हार्ड प्राइसिंग करती है कि कोई खरीद ना पाए, और कहती है कि प्राइसिंग बहुत कम है। तो सरकार के एटीट्यूड को समझना बहुत मुश्किल हो रहा है। हम्म, चलते हैं अगले स्लाइड पर। The relatively low frequency 700 megahertz for instance is considered as ideal for enhancing network. ठीक है, अभी जो ज्यादा मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी बेचा जा रहा है ना सरकार के द्वारा, उसके तुलनात्मक लो मेगाहर्ट्ज वाला जो था, 700 मेगाहर्ट्ज वाला तो जो था, वो ज्यादा अच्छा माना जा रहा था नेटवर्क को एनहेंस करने के मामले में। और reach in the highly urbanised settings of large densely built up cities, जो बड़े-बड़े शहर बने गए बने हुए हैं, बहुत घनी आबादी वाले, ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग वाले, जहां की इशू होता है, where the issue of poor signal penetration inside buildings. जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घरों के अंदर सिग्नल नहीं पहुंचता है मोबाइल का, उनको छत पे आके, गली में आके बात करना पड़ता है। Is a perpetual bugbear. Perpetual मतलब लगातार, बग बेयर मतलब परेशानी वाला, परेशानी का जड़, तनाव का कारण है यूजर्स के लिए भी और सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए भी समान रूप से। ठीक है। For all the brave talk on the auction's outcome, for all मतलब in spite of, in spite of all the brave talk, जो बड़ी बड़ी बातें हैं, बड़ा हिम्मत वाला बात है ऑक्शंस के आउटकम के बारे में कि इतना हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, जो एश्योरेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके जगह, उसके बजाय the nation's telecom authorities need to take a hard look. देश के जो टेलीकॉम अथॉरिटीज हैं, जो दूरसंचार विभाग है अपने देश का, जो है ना, उसको चाहिए कि वो एकदम गहराई से नजर डाले, सावधानी से विचार करे पूरे अपने पॉलिसी पर, पॉलिसी फ्रेमवर्क पर, that has contributed a fair share to the current precarity. देखिए फेयर शेयर मतलब बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा हिस्सा कंट्रीब्यूट किया है, बहुत बड़ा हिस्सा किस चीज में, contribute to the current precarity. अभी जो वर्तमान में संकट है, प्रिकैरिटी का मतलब हो गया, प्रिकैरिटी का मतलब हो गया संकट, जो संकट की स्थिति अभी पैदा हो गई है इंडस्ट्री में, टेलीकॉम इंडस्ट्री में, कि इतना महंगा प्राइस कर दिया गया है जिससे टेलीकॉम इंडस्ट्री अच्छा मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी नहीं ले पा रहा। अब अल्टीमेटली इसका कहाँ असर पड़ेगा, जनता के उपयोग करने पर, क्योंकि नेटवर्क और कमजोर हो जाएगा, जनता यूज नहीं कर पाएगी। अब यूज नहीं कर पाएगी तो जो डिजिटल मामला जो चल रहा है डिजिटाइजेशन का, कि एजुकेशन को डिजिटाइज कर दो, बिजनेस को डिजिटाइज कर दो, इस सब धीरे धीरे फिर धरातल पर आ जाएगा। ये प्रोजेक्ट उतना अच्छा से नहीं चल पाएगा जितना ऑनलाइन हर चीज काम होने का बात हो रहा है, वो नहीं हो पाएगा। तो जाहिर सी बात है ऑनलाइन से जो इकोनॉमी में वृद्धि हुई थी वो फिर से वापस हट जाएगा। इसलिए सरकार को जरूरत है, जो नेशन के टेलीकॉम अथॉरिटीज हैं उनको जरूरत है नीड के बाद टू प्लस बी वन कि वो ए हार्ड लुक डालें, मतलब गहराई से विचार करें अपने एंटायर पॉलिसी फ्रेमवर्क पर। ठीक है, from auction formats that no longer be relevant given the sharply reduced number of players. जाहिर सी बात है बहुत तेजी से जो लोग बिड बोली लगाने आए थे या जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है उनकी संख्या बहुत घटी है, तो उसको ध्यान में रखते हुए जो ऑक्शन का फॉर्मेट इन लोगों ने बनाया है, सरकार ने बनाया है, अब वो रेलिवेंट नहीं रह गया। To grossly unrealistic pricing of spectrum, और जिस तरह से उन लोगों ने अनरियलिस्टिक प्राइसिंग रखा है स्पेक्ट्रम को रियलिस्टिक नाम दे करके, और रेगुलेटरी नॉर्म्स जो बना दिया है, टैक्स प्रैक्टिसेस जो लगा दिया है, टैक्स हाई टैक्सेशन जो कर दिया है, ये सब मिलके थ्रेटन कर रहा है, खतरा पैदा कर रहा है। टू टिप द सेक्टर, इस टेलीकॉम सेक्टर को इनटू कि झुका के डाल दे अनहेल्दी एंड फ्रैक्शस ड्यूओपोली में, कि बस दो ही लोग रह ही जाएंगे इस पूरे टेलीकॉम मार्केट में। The government has its task cut out, और इतना करके सरकार ने अपने सामने एक बहुत मुसीबत खड़ी कर दी है, बहुत बड़ा काम पैदा कर दिया है जो सरकार को करना पड़ेगा। It must now act quickly to ensure it does not end up hurting the very sector. अब सरकार को क्विकली इस पर काम करना पड़ेगा कि इस सेक्टर को और ज्यादा नुकसान ना पहुंचा दे। That has become a key multiplier of economic empowerment. और ये सेक्टर क्योंकि एक की मल्टीप्लायर बन गया इकोनॉमिक एम्पावरमेंट का और प्रोग्रेस का। आई होप कि आपने बहुत सारे structures, वर्ड्स और grammar rules फॉलो किए होंगे, सीखे होंगे इससे। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, मिल बांट के खाइए अच्छी चीज़ें। और अगर Sonis' Tutorial Classes YouTube channel पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर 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 से इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन हिट कीजिए, अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाकर यूट्यूब नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस तरह के वीडियो अपडेट्स, अपलोड के अपडेट्स और आपको मिलते रहे। Thank you very much.